हेलो, नमस्ते, सुप्रभात। स्वागत है आपका मॉर्निंग बुलेटिन में। मैं हूं अनुजा और आप देख रहे हैं Jk News Network. तो चलिए नज़र डालते हैं आज के दिन भर के अहम खबरों पे। दिल्ली के विभिन्न बॉर्डरों पर पिछले 31 दिनों से जमे हजारों किसानों ने आज केंद्र सरकार को एक बार फिर से चिट्ठी भेजी है, जिसमें उन्होंने 29 दिसंबर को सुबह 11 बजे बैठक आयोजित करने की मांग की है। भारतीय किसान यूनियन के राकेश टिकैत ने बताया कि 24 किसान संगठनों के नेताओं ने आज बैठक में हिस्सा लिया और सभी ने सरकार के साथ बातचीत भी शुरू करने का निर्णय लिया है। 29 दिसंबर को बैठक आयोजित करने का प्रस्ताव है। उन्होंने बताया, नए कृषि कानूनों को समाप्त करने के तौर तरीके, न्यूनतम समर्थन मूल्यों को कानूनी गारंटी सरकार के साथ बातचीत का मुख्य एजेंडा होगा। स्वराज इंडिया के अध्यक्ष योगेंद्र यादव ने कहा, हम संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से सभी संगठनों से बातचीत कर ये प्रस्ताव रख रहे हैं कि किसानों के प्रतिनिधियों और भारत सरकार के बीच अगली बैठक 29 दिसंबर 2020 को सुबह 11 बजे आयोजित की जाए। झारखंड के गुमला जिले में नक्सली संगठन तृतीय प्रस्तुति कमेटी टीपीसी के उग्रवादियों ने शनिवार को बम से हमला कर दिया। पुलिस ने घेराबंदी करके पांच उग्रवादियों को धर दबोचा है। बताया गया है कि बिशुनपुर थाना की पुलिस पर हेतला जंगल में नक्सलियों ने हमला किया। बम से किए गए उग्रवादियों के हमले में पुलिस वाले बाल बाल बच गए हैं। इसके बाद पांच उग्रवादी पुलिस के हत्थे चढ़ गए। पकड़े गए उग्रवादियों में लातेहार जिला के महुआडांड़ थाना के पारही ग्राम निवासी प्रभात मुंडा उर्फ राकेश, लोहरदगा जिला के सेन्हा थाना के गरगांव निवासी अमित उरांव उर्फ अमित भगत, गुमला जिला अंतर्गत पुसो थाना के सुरसा निवासी इंद्र कुमार गोप, दिलीप उरांव, बिशुनपुर थाना के हेतला निवासी राहुल महली शामिल हैं। इन उग्रवादियों के पास ये हथियार सहित अन्य सामान भी बरामद किए गए हैं। बताया जा रहा है कि उग्रवादी कई लोगों से रंगदारी वसूल करने पहुंचे थे, तभी बिशुनपुर थाना प्रभारी सदानंद सिंह पहुंच गए और उग्रवादियों ने उनकी टीम पर हमला कर दिया। थाना प्रभारी इस हमले से तो बच गए, पुलिस ने खदेड़ कर उग्रवादियों को पकड़ लिया है। गिरिडीह जिले के पीरटांड़ प्रखंड में खुखरा थाना क्षेत्र की पारसनाथ पहाड़ी की तराई में श्रृंखलाबद्ध पहाड़ी पर्वत पांडेयडीह की तलहटी से सुरक्षा बलों ने एक हार्डकोर नक्सली को पकड़ा है। गिरफ्तार नक्सली प्रशांत मांझी बताया जाता है, जिस पर 10 लाख रुपए का इनाम है। पुलिस ने उसकी सुरक्षा में लगे पांच नक्सलियों को दबोचा है, जिनमें दो महिला, तीन पुरुष हैं। गिरफ्तार प्रशांत मांझी के पास से ए के फोर्टी सेवन, जिंदा कारतूस, मोबाइल चार्जर, साबुन एवं अन्य सामान बरामद किए गए हैं। अन्य नक्सलियों के पास से भी हथियार बरामद होने की सूचना है। कार्रवाई गुरुवार की दोपहर को की गई। गिरिडीह जिले पुलिस गिरफ्तारी की बाबत कुछ भी बताने से साफ इनकार कर रहे हैं। रोज फट रही धरती, लगातार निकल रही आग, कई जगह जहरीली गैस भी, पता नहीं कब कौन असमय काल के गला में समा जाए।
कब कौन जमींदोज हो जाए, इन सबके बीच झरिया में हजारों लोग जी रहे हैं। फटती धरती, आग और गैस रिसाव के बीच रात दिन कोयला कट रहे हैं, उसे जलाकर बेच रहे हैं। ऐसे अत्यंत खतरनाक क्षेत्र में बहुत सारे लोग पेट की मजबूरी में रहना चाहते हैं, पर बहुत से परिवार ऐसे भी हैं जो पुनर्वास के इंतजार में हैं। वे बेलगड़िया या किसी अन्य स्थान पर कम से कम दो कमरे का घर चाहते हैं, साथ ही रोजगार की कोई अस्थायी व्यवस्था। दरअसल झरिया में सौ वर्ष से भी अधिक समय से धरती के नीचे आग लगी है। कई योजनाएं बनी पर आग पर काबू नहीं पा सका। वैसे झरिया के लोग यह भी कहते हैं, यह झरिया को पूरी तरह उजाड़ने की कोयला कंपनी की साजिश है, क्योंकि यहाँ धरती के नीचे महंगा कोयला है। लोग कहते हैं धसान की आशंका से आरएफपी कॉलेज बंद हो गया, पर उसी के किनारे ओपी डंप का पहाड़ भी है। नए साल 2021 में झारखंड के पांच आईपीएस अधिकारी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाएंगे। झारखंड पुलिस के पास आईपीएस अधिकारी नए साल की शुरुआत में ही झारखंड छोड़ देंगे। इनमें साकेत कुमार सिंह, कुलदीप द्विवेदी, प्रशांत आनंद, शिवानी तिवारी एवं अंशुमन कुमार शामिल हैं। आईपीएस अधिकारियों की कमी के कारण राज्य में कई पद प्रभार में चल रहे हैं। आईजी स्तर के अधिकारियों का भी अभाव है। आईजी अभियान व जगुआर आईजी की कमान संभाल रहे हैं। साकेत कुमार सिंह एवं जगुआर डीआईजी कुलदीप द्विवेदी की केंद्रीय प्रतिनियुक्ति अक्टूबर महीने में ही तय हो गई थी। साकेत कुमार सिंह जहां भी सीआरपीएफ जाएंगे, वहीं कुलदीप द्विवेदी को आईटीबीपी में प्रतिनियुक्ति मिली है। Latehar SP Prashant Anand, special branch SP Shivani Tiwari का भी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाना लगभग तय है। 2013 बैच के आईपीएस अधिकारी अंशुमन कुमार ने भी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के लिए आवेदन दिया था। आज की खबरों में बस इतना ही। आगे की जानकारी के लिए आप बने रहें Jk News Network के साथ। धन्यवाद।